नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sahitrade चैनल के ऊपर। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Upstox अगर आप यूज़ करते हो और उसमें आपको Nifty 50 खरीदना है तो किस तरीके से आप खरीद सकते हो। ये एक एजुकेशनल ट्यूटोरियल है तो मैं बाय करके नहीं दिखाऊंगा, आपको प्रोसेस पूरी दिखाने वाला हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं Upstox हमने यहाँ पे ओपन कर दिया है और जो वॉच लिस्ट है वो हमने पहले ही तैयार कर दी है। अब सब जानते हैं कि Nifty 50 जो है वो एक इंडेक्स है और इंडेक्स को आप स्टॉक की तरह नहीं खरीद सकते। आपको अगर इंडेक्स में ट्रेड करना है तो आप ट्रेड कर सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए खरीदने के लिए कुछ अलग सिस्टम है और ट्रेडिंग के लिए कुछ अलग सिस्टम है। क्योंकि इंडेक्स हम खरीद नहीं सकते, इसकी वजह से हमें एफ एन ओ में ट्रेड करना होता है Nifty 50। यानी कि आपको Nifty 50 बाय करना है, या तो आप फ्यूचर्स में बाय कर सकते हो या ऑप्शंस में बाय कर सकते हो। और अगर आपको होल्डिंग के लिए Nifty 50 लेना है तो आप ई टी एफ बाय कर सकते हो, यानी कि एक्सचेंज ट्रेडेड फंड जो होता है वो बाय कर सकते हो। तीनों प्रोसेस दिखाऊंगा कि किस तरीके से करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि ई टी एफ बाय कैसे करते हैं, यानी कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए Nifty 50 बाय करके रखना है, जैसे कि आप स्टॉक बाय करते हो तो आपको ई टी एफ बाय करना होगा। अब ई टी एफ यहाँ पे आप देख रहे हैं निफ्टी बीज का ई टी एफ है जिसकी प्राइस चल रही है दो सौ छः रुपये चौबीस पैसे। अब इसमें क्या होता है, Nifty 50 के जो 50 शेयर्स हैं उसका परफॉर्मेंस जैसे होता है वैसे ही निफ्टी बीज ऊपर या नीचे होता है। अगर Nifty 50 के 50 स्टॉक ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं यानी कि उसमें बुलिश मूवमेंट है तो निफ्टी बीज जो है वो पॉजिटिवली परफॉर्म करेगा, और अगर बेरिश मूवमेंट चल रही है Nifty 50 में तो निफ्टी बीज जो है वो बेरिश परफॉर्म करेगा, यानी कि डाउन हो जाएगा। तो आपको अगर लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक की तरह होल्ड करके रखना है तो निफ्टी बीज में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और स्टॉक की तरह उसे होल्ड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। अब दूसरा तरीका होता है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस का। पहले फ्यूचर्स का देखते हैं फिर ऑप्शंस का देखेंगे। क्योंकि मैंने बताया कि Nifty 50 एक इंडेक्स है तो इंडेक्स को आप डायरेक्टली बाय नहीं कर सकते, होल्ड नहीं कर सकते लॉन्ग टर्म के लिए, तो आप कॉन्ट्रैक्ट खरीद सकते हो एक्सपायरी तक। अब जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं निफ्टी का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हमने यहाँ पे ऐड करके रखा है, तो ये जून महीने का फ्यूचर है जो आप ट्रेड कर सकते हो, जिसकी प्राइस आप देख रहे हो अठारह हज़ार पाँच सौ तिरपन रुपये चल रही है। अब इसको अगर बाय करना है तो सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना होगा। इसका चार्ट आप देख सकते हैं, चार्ट यानी कि टेक्निकल एनालिसिस करके आप जो भी आपकी बाइंग पोजीशन है या शॉर्ट की पोजीशन बनानी है वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब बाय करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे बाय या सेल का बटन दबा दोगे तो आप उस पेज के ऊपर चले जाओगे। तो बाय करने के लिए सिंपली इस तरीके की स्क्रीन ओपन होती है। यहाँ पे आप इंट्राडे भी ले सकते हो और डिलीवरी भी ले सकते हो। आप अगर डिलीवरी लेते हो तो 29 जून की जो एक्सपायरी है वहाँ तक ये पूरा का पूरा ट्रेड होल्ड कर सकते हो, या फिर इंट्राडे अगर लेते हो तो नौ बज के पंद्रह मिनट के बाद बाय करना होता है, तीन बज के तीस मिनट के बाद ती, तीस मिनट से पहले आपको सेल करना होता है। तो ये सिंपल प्रोसेस होता है। अब यहाँ पे आप मार्केट प्राइस लगा सकते हो, लिमिट प्राइस लगा सकते हो। लिमिट प्राइस लगा दोगे तो आप यहाँ पे निगोशिएट करोगे प्राइस को, और अगर आपको यहाँ पे चार्जेस देखने हैं तो हम यहाँ पे लॉट सिलेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं कि एक लॉट जो होता है वो निफ्टी का 50 का होता है, यानी कि एक लॉट में 50 शेयर्स आपको निफ्टी के मिलते हैं। तो आपका profit जो होता है वो एक रुपये आपको profit हो गया तो पचास रुपये का आपको profit होगा, या लॉस जो भी होगा वो 50 के हिसाब से होगा। तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें करनी है। आप शॉर्ट की पोजीशन भी बना बना सकते हैं। अगर आप निफ्टी में बेरिश है, आपको लगता है कि एक्सपायरी तक निफ्टी बेयर ट्रेड में जा सकता है, बेयरिश हो सकता है, तो आप उसे शॉर्ट भी कर सकते हैं और होल्ड करके आपकी पोजीशन पैसा कमा सकते हैं। आपको लगता है कि लॉन्ग पोजीशन यानी कि निफ्टी बुलिश होगा मंथ एंड तक, तो आप यहाँ पे बाइंग का कॉल ले सकते हैं और बैठ सकते हैं। अब चार्जेस देखते हैं। अगर आपको निफ्टी फ्यूचर ट्रेड करना है तो आपको एक लाख छः हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये आपके अकाउंट में होने चाहिए, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट अपफ्रंट मार्जिन आपको यहाँ पे देना होता है। टोटल ट्रेडेड वैल्यू अगर आप देखोगे तो अठारह हज़ार आठ सौ पचास के आसपास निफ्टी चल रहा है, उसको फिफ्टी से मल्टीप्लाई करोगे तो ये पूरा आपका ट्रेड वैल्यू हो जाता है। अब ये ट्रेड वैल्यू का ट्वेंटी परसेंट आपको मार्जिन पे करना होता है अगर आपको फ्यूचर में ट्रेड करना है। तो यहाँ पे आपको ये फैसिलिटी मिल जाती है। सेम मार्जिन होता है बाय करने टाइम पे और सेल करने के टाइम पे भी। उसके बाद आप यहाँ पे रिव्यू ऑर्डर करोगे और रिव्यू ऑर्डर करने के बाद आपका जो पोजीशन है वो बन जाएगा। पोजीशन आपको दिखाई देगा इस होल्डिंग में। जैसे ही आप होल्डिंग में जाओगे तो यहाँ पे आपको पूरी पोजीशन दिखाई देगी। जो भी आपने बाय किया है, सेल किया है, वो आपको यहाँ पे profit एंड लॉस दिखाई देगा। तो ये होता है फ्यूचर बाय करने का तरीका। बहुत ही आसान है। अगर आपके पास ठीक से एनालिसिस किया है, आपके पास स्ट्रेटजी है, तो आप आसानी से फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन फ्यूचर एंड ऑप्शन रिस्की होता है। विदाउट एनालिसिस कोई भी चीज़ मत कीजिएगा, क्योंकि आपको बहुत बड़े लॉसेस उठाने पड़ सकते हैं। डेली एमटीएम यहाँ पे काउंट होता है। क्या होता है एमटीएम, इसके बारे में ऑलरेडी मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है कि मार्क टू मार्केट क्या होता है, वो आप वीडियो जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक अवेलेबल है। अब आते हैं सबसे ईजी तरीका होता है जहाँ पे आपको ज़्यादा पैसे नहीं देने पड़ते, वो होता है ऑप्शंस का। अब ऑप्शंस में क्या होता है, दो तरीके के ऑप्शंस होते हैं, एक होता है कॉल ऑप्शंस, एक होता है पुट ऑप्शन। अब अगर निफ्टी में आप लॉन्ग पोजीशन बनाना चाहते हैं, यानी कि आप बुलिश है, तो आप कॉल ऑप्शन बाय करते हो, और अगर आप बेरिश हो तो आप पुट ऑप्शन बाय करते हो। आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर ही जाने वाला है एक्सपायरी तक, तब आप कॉल बाय करते हो, और मार्केट अगर नीचे जाना है, आपका एनालिसिस ऐसा कहता है, तो आप पुट बाय कर सकते हो। अब ऑप्शंस में दो प्रकार की एक्सपायरीज होती है, पहली होती है वीकली एक्सपायरी और दूसरी होती है मंथली एक्सपायरी। मंथली एक्सपायरी जैसे हमने फ्यूचर में देखा था कि उनतीस जून हर महीने के लास्ट थर्सडे को मंथली एक्सपायरी होती है और हर वीक के थर्सडे को वीकली एक्सपायरी होती है। मतलब हर वीक में जो गुरुवार आता है उसमें वीकली एक्सपायरी होती है। ऑप्शंस में आपको दोनों एक्सपायरीज देखने के लिए मिलती है, लेकिन फ्यूचर में सिर्फ एक एक्सपायरी होती है, मंथली एक्सपायरी। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, निफ्टी अठारह छः सौ का यहाँ पे पुट हमने रखा है, निफ्टी अठारह नौ सौ का कॉल है, अठारह आठ सौ आठ सौ का कॉल है, अठारह आठ सौ का पुट है, अठारह सात सौ का कॉल यहाँ पे है। तो सीई मतलब होता है कॉल यूरोपियन और पीई मतलब होता है पुट यूरोपियन, क्योंकि हमारे जो ऑप्शंस चलते हैं वो यूरोपियन स्टैंडर्ड के हिसाब से चलते हैं, यूएस के हिसाब से नहीं चलते, इसलिए कॉल यूरोपियन और पुट यूरोपियन कहा जाता है। तो इस तरीके से आप क्या करते हो कि कॉल और पुट में बाइंग और सेलिंग करते हो। अगर आपको लग रहा है कि निफ्टी इससे और नीचे जाएगा तो सिंपली आप पुट के ऊपर क्लिक करोगे, पुट बाय करोगे। जैसे कि इसका भी चार्ट एनालिसिस आप कर सकते हो। तो आपको बाइंग करनी है। अगर आप बेरिश हो तो आपको पुट बाय करना है। अगर आप पुट सेल करोगे तो आप बुलिश हो जाओगे, क्योंकि पुट की वैल्यू सेल करने पे ज़ीरो हो जाती है। इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाएंगे हम कि किस तरीके से होता है, और ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है कि क्या होता है कॉल ऑप्शन, क्या होता है पुट ऑप्शन, उसकी भी डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं कि पुट सेलिंग से क्या होता है, कॉल बाइंग से क्या होता है, कॉल सेलिंग से क्या होता है। तो बाय करने के लिए सिंपली बाय के ऊपर क्लिक करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं प्राइस जो चल रही है वो तेरह रुपये पच्चीस पैसे चल रही है। यहाँ पे भी आप लिमिट मार्केट ऑर्डर लगा सकते हो, आप ये भी ट्रेड डिलीवरी में ले सकते हो और इंट्राडे में भी ले सकते हो। अब इस पर्टिकुलर पुट ऑप्शन की जो एक्सपायरी है वो बाईस जून की है। आज है उन्नीस तारीख, बाईस तारीख को जो गुरुवार आएगा उसमें ये जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एक्सपायर हो जाएगा। आपकी पोजीशन आप वहाँ तक ही होल्ड कर सकते हो, उसके बाद आप होल्ड नहीं कर सकते। एक्सपायरी के दिन आपको यहाँ से निकल ही जाना पड़ेगा। अगर नहीं जाओगे तो ऑटोमेटिकली ऑटो स्क्वायर ऑफ हो जाती है और आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ते हैं। तो सिंपली आप बाय करोगे। बाय करने के लिए आपको, जैसे मैंने कहा था कि फ्यूचर अगर आप ट्रेड करते हो तो आप लोग आपको एक लाख छः हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये देने पड़ते हैं प्राइस के हिसाब से। लेकिन आप अगर ऑप्शंस ट्रेड करते हो, एक लॉट अगर आप बाय करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे सिर्फ छः सौ बासठ रुपये देने पड़ रहे हैं। क्यों देने पड़ रहे हैं? क्योंकि प्राइस आपने यहाँ पे तेरह रुपये है। अब तेरह रुपये पच्चीस पैसे को पचास से मल्टीप्लाई करोगे तो छः सौ बासठ रुपये होते हैं। तो इतने ही पैसे आपको देने हैं। ये इतने से ही पैसे देके आप निफ्टी में शॉर्ट पोजीशन बना रहे हो, ऐसा आप कह सकते हो। मतलब निफ्टी फ्यूचर शॉर्ट करना मतलब निफ्टी नीचे आने का वेट करना, बेरिश ट्रेंड के साथ में ट्रेड करना, और पुट ऑप्शन बाय करना मतलब भी वही होता है। लेकिन यहाँ पे आप सिर्फ ऑप्शन का जो प्रीमियम है उतने ही पैसे पे करते हो, उससे ज़्यादा पैसे नहीं पे करते। लेकिन यही चीज़ आप सेल करने के लिए जाओगे तो आपको मार्जिन देना पड़ता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो सेल करने के लिए आपको नाइन्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ देने पड़ेंगे, क्योंकि जो चीज़ आपके पास है नहीं उसको आप सेल कर रहे हो, यानी कि आप Upstox से पैसे यहाँ पे मार्जिन में उठा के सेल कर रहे हो। तो जो भी ऑप्शन बायर है वही थोड़ा सा ध्यान रखें कि सेलिंग में आपको मार्जिन देना पड़ता है और ऑप्शन में जो भी ट्रेड करते हैं वो शॉर्ट की पोजीशन जो बनानी होती है ऑप्शन सेल करने की, वो थोड़ी सी रिस्की हो सकती है। वैसे ऑप्शन बाइंग भी रिस्की ही है, यहाँ पे कोई चीज़ हल्के में नहीं लेनी चाहिए हमें। जैसे कि अभी प्राइस चल रही है तेरह रुपये पैंतालीस पैसे, अगर मुझे ये बाय करना है तो सिंपली मैं सिलेक्ट करूँगा तेरह रुपये पैंतालीस पैसे बाय, और यहाँ पे एक लॉट और रिव्यू बाय ऑर्डर करूँगा। तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें देख सकते हैं कि क्वांटिटी कितनी है, रिक्वायर्ड क्वांटिटी मुझे कितने पैसे चाहिए और एस्टिमेटेड चार्जेस मुझे यहाँ पे कितने लगने वाले हैं। तो सबमिट ऑर्डर हम करेंगे तो हमारा ऑर्डर जो है वो देखते देख सकते हैं आपकी बाय हो गया है। ऐसे ही मैंने रैंडम बाय करके दिखाया है, मैं मैंने कोई ऐसा एनालिसिस ज़्यादा किया नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी फ़िलहाल जो है कुछ ढाई रुपये का लॉस हमें हो रहा है। अभी ये ज़ीरो पे आ गया, ये profit और लॉस चलता रहेगा। अगर मार्केट नीचे चला जाता है तो मुझे यहाँ पे profit होगा, क्योंकि मैंने पुट यहाँ पे बाय किया है और मार्केट भी बेरिश दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से मार्केट ये देखिए अभी प्लस में आ गया, पाँच रुपये प्लस आ गया, ये प्लस माइनस चलता रहेगा। मैंने इंट्राडे में डिलीवरी में पोजीशन ली है तो मैं एक्सपायरी तक होल्ड कर सकता हूँ, यानी कि मैं 22 जून तक ये एक्सपायरी तक होल्ड कर सकता हूँ। अगर मुझे यहाँ पे profit हो जाता है तीन बज के तीस मिनट से पहले तो मैं यहाँ से निकल जाऊँगा और मेरा profit बुक कर लूँगा। तो इस तरीके से आप कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन में भी ट्रेड कर सकते हो, ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो, फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हो। और अगर आपको होल्डिंग के लिए पोजीशन लेनी है, यानी कि आपको ज़्यादा दिन के लिए निफ्टी में होल्ड करके रखना है, एक साल के लिए, दो साल के लिए, तो आप यहाँ पे निफ्टी बीज का ETF जो है वो बाय कर सकते हो। अभी आप देख रहे हो कुछ पंद्रह रुपये का यहाँ पे सत्रह रुपये का profit हो रहा है, तो ये छोटा-छोटा profit हम यहाँ पे बुक कर सकते हैं। अगर आपको सेल करना है तो सिंपली आप क्या करोगे, इसके ऊपर क्लिक करोगे। देखिए जैसे मुझे एग्जिट करना है बावन रुपये पे, तो मैं एग्जिट करूँगा, रिव्यू सेल ऑर्डर और सेल करूँगा। तो आप देख सकते हैं हमारा जो सेल ऑर्डर है वो भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। तो पूरा मैंने आपको बाय और सेल करके दिखाया और मैंने टोटल profit यहाँ पे बुक किया है बयालीस रुपये पचास पैसे का। छोटा profit है, सिर्फ एजुकेशनल पर्पस वीडियो है, इसकी वजह से मैंने ये छोटा profit बुक करके दिखाया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, Nifty 50 बाय कर सकते हो Upstox में और आसानी से आपकी जो ट्रेडिंग जर्नी है वो शुरू कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। I hope आपको पूरा निफ्टी का जो बाइंग प्रोसेस है वो पता चल गया होगा। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। आपके जो भी डाउट्स है वो आप कमेंट्स में पूछ सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।